आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
दर्शकों, ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। यह है MNS न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज कुछ खास खबरें। मनीष सिसोदिया की बड़ी मुश्किलें, ED कोर्ट ने जमानत देने से किया इनकार। दिल्ली की अदालत ने शुक्रवार को प्रवर्तन निदेशालय ED द्वारा जांच की जा रही दिल्ली आबकारी नीति मामले में आप नेता और पूर्व मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को जमात दे, जमानत देने से इनकार कर दिया। यह मानते हुए कि प्रथम दृष्टया सबूत अपराध करने में उनकी संलिप्तता के बारे में बहुत कुछ बयां करता है। विशेष न्यायाधीश एम के नागपाल ने आपराधिक साजिश के सिसोदिया द्वारा लगाए गए आरोपों की गंभीर प्रकृति और भूमिका, अपराध की आय के उत्पादन या अधिग्रहण और उपयोग आदि से संबंधित गतिविधियों के साथ उनका संबंध और मौखिक और दस्तावेजी एकत्रित साक्ष्यों को ध्यान में रखते हुए राहत देने से इनकार कर दिया। इसलिए यह अदालत आम जनता और समाज पर बड़े पैमाने पर गंभीर प्रभाव वाले आर्थिक अपराधों के इस मामले में आवेदक को जमानत देने के लिए इच्छुक नहीं है, क्योंकि जांच के दौरान एकत्र किए गए सबूत उक्त अपराध के कमीशन में उनकी संलिप्तता की बात करते हैं। न्यायाधीश ने यह भी कहा कि सिसोदिया की पत्नी की कथित चिकित्सा स्थिति उन्हें इस मामले में जमानत देने का कारण नहीं है। इसके अतिरिक्त उन्होंने कहा कि मामले में प्रमुख गवाह को प्रभावित करने की क्षमता से इनकार करना असंभव है। न्यायाधीश ने कहा कि सिसोदिया के खिलाफ कथित अपराध मनी लॉन्ड्रिंग का गंभीर आर्थिक अपराध है और उन पर अपनी व्यक्तिगत क्षमता में अपराध करने का आरोप नहीं लगाया गया है, बल्कि आबकारी मंत्रालय की देखरेख करने वाले और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री के रूप में कार्य करने वाले एक लोक सेवक के रूप में उनकी आधिकारिक क्षमता पर आरोप लगाया गया है। जज ने कहा, अपराध की गंभीरता और इसकी प्रकृति या श्रेणी, आवेदक की क्षमता जिसमें यह प्रतिबद्ध प्रतिबद्ध था, जिसके कमीशन के तरीके और कुछ अन्य कारक जैसे अपराध का प्रभाव और साथ ही समाज पर आवेदक की रिहाई का संभावित प्रभाव आदि ऐसे कारक है जो आवेदक के खिलाफ जाते हैं और इस अदालत को वर्तमान मामले में जमानत पर उनकी रिहाई के खिलाफ फैसला करने के लिए मजबूर करते हैं। न्यायाधीश नागपाल ने 18 अप्रैल को फैसला सुरक्षित रखने के बाद शुक्रवार को आदेश सुनाया। अदालत ने एक दिन पहले मामले में सिसोदिया की न्यायिक हिरासत दो सप्ताह के लिए बढ़ा दी थी। केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई द्वारा जांच की जा रही मामले में गुरुवार को इसी अदालत ने सिसोदिया की न्यायिक हिरासत 12 मई तक बढ़ा दी थी। ED ने पहले न्यायाधीश को बताया था कि सिसोदिया ने यह दिखाने के लिए फर्जी ईमेल प्लांट किए थे कि नीति के लिए सार्वजनिक स्वीकृति थी।
दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष जाकिर खान को इन प्री ड्राफ्ट ईमेल भेजने के निर्देश दिए गए, जिन्होंने अपने इंटर्न को ईमेल भेजने के लिए कहा। जांच एजेंसी ने यह भी कहा था कि सिसोदिया के खिलाफ जांच पूरी करने के लिए दिए गए 60 दिन अभी खत्म नहीं हुए हैं। इनसे इसने कहा कि उसे कथित घोटाले में सिसोदिया की संलिप्तता का संकेत देने वाले नए सबूत मिले हैं और जांच महत्वपूर्ण चरण में है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। गजेंद्र सिंह शेखावत जल्द जा सकते हैं जेल, रावण वाले कमेंट पर सीएम गहलोत का पलटवार। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को राजस्थान की राजनीति का रावण कहे जाने के बाद गहलोत ने शुक्रवार को पलटवार करते हुए कहा कि सिंह जल्द ही संजीवनी घोटाले में जेल जा सकते हैं। गहलोत ने कहा, गजेंद्र सिंह के दोस्त जेल में बैठे हैं, वो कभी कभी भी जेल जा सकते हैं। सिंह और अन्य भाजपा नेता अब मुझे गाली दे रहे हैं। वह कह रहे हैं कि अशोक गहलोत रावण की तरह है, लेकिन भाई अपने पैसे लूटे, आपके दोस्त जेल में है, आप भी कभी भी जेल जा सकते हैं, ऐसी स्थिति है। गहलोत ने यह भी कहा कि सिंह कहते हैं कि वह आरोपी नहीं है, जब आप आरोपी नहीं है तो आप जमानत के लिए उच्च न्यायालय क्यों गए? यह तो सिंह को नैतिक आधार पर इस्तीफा देना चाहिए या प्रधानमंत्री को ऐसे भ्रष्ट मंत्री को बर्खास्त करना चाहिए। आप अपनी संपत्ति बेचकर संजीवनी घोटाले के पीड़ितों को पैसा लौटाएंगे तो मैं आपको राम कहूंगा। भाजपा मुझ पर चाहे जितने पत्थर फेंके, मैं उनका इस्तेमाल स्कूल और अस्पताल बनाने में करूंगा, यह मेरी सोच है। इससे पहले गुरुवार को शेखावत ने चित्तौड़गढ़ में एक रैली के दौरान गहलोत और राजस्थान की कांग्रेस सरकार पर जमकर निशाना साधा था। सिंह ने अपने भाषण के अंत में कहा था, अगर आप राजस्थान की राजनीति के शासन को खत्म करना चाहते हैं तो हाथ उठाए, राजस्थान में राम राज्य की स्थापना के लिए संकल्प ले। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। आनंद मोहन की रिहाई पर केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने कर दिया चौंकाने वाला खुलासा। बिहार सरकार की नीतीश कुमार सरकार भले ही बाहुबली सह राजनीतिज्ञ आनंद मोहन सिंह की रिहाई को लेकर आलोचना का सामना कर रही है, लेकिन भाजपा नेताओं की इस पर अलग राय है। इसके उच्च जाति के नेता सरकार के फैसले के पक्ष में है, जबकि ओबीसी वर्ग से जुड़े कुछ अन्य लोगों के अलग विचार है। शुक्रवार को केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने दावा किया कि नीतीश कुमार और ललन सिंह ने लालू प्रसाद यादव के खिलाफ साजिश रची और उन्हें जेल भेजा। इसी तरह नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव ने आनंद मोहन के खिलाफ साजिश रची और उन्हें जेल भेज दिया। उन्होंने आनंद मोहन के राजनीतिक करियर को बर्बाद कर दिया है। चौबे ने कहा, आनंद मोहन का नाम न सीधे गोपालगंज के डीएम की जी कृष्णैया की हत्या से जुड़ा था और न ही भीड़ को मारने के लिए उकसाने से जुड़ा था। इसके बावजूद उन्हें अपनी युवावस्था के दौरान जेल में रहने के लिए मजबूर किया गया था। मुझे अदालत के फैसले से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन उन्हें युवा अवस्था में जेल में रहने के लिए मजबूर किया गया और राजनीतिक लाभ के लिए रिहा कर दिया गया। बिहार में बीजेपी के ब्राह्मण नेता चौबे ने कहा, मैं उन्हें महागठबंधन के नेताओं को बताना चाहता हूं कि उनके इसका राजनीतिक लाभ नहीं मिलेगा। आनंद मोहन के राजनीतिक करियर की हत्या करने वालों को इसका जवाब देना होगा। इससे पहले राजीव प्रताप रूडी और गिरिराज सिंह ने भी कहा था कि उन्हें आनंद मोहन की रिहाई पर कोई आपत्ति नहीं है। ऐसे ही दिन भर की तमाम खबरें आपके सामने लाके रहेंगे। तब तक बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.